कच्चे चावल का इस्तेमाल करके आज हम एकदम कम तेल और कम मसाले में बनने वाले एक ऐसा नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। अगर आप रोज़ रोज़ इडली डोसा खा खा कर हो गए हैं परेशान तो कच्चे चावल की ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। तो अगर मेरी रेसिपी पसंद आ जाए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए इस कच्चे चावल की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे एक कप कच्चे चावल। मैंने इसको दो से तीन घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। ये अच्छे से फूल चुके हैं। अगर आप चाहे तो ओवरनाइट के लिए भिगो कर रख सकते हैं। मैंने इसी कप से एक कप भिगोया था। अगर आप चाहें तो कोई भी आपके घर में कटोरी हो, उस कटोरी को सेट कर लेना। अब हम क्या करेंगे, इसको साइड में रखेंगे, उसके सारे पानी हम निकाल देंगे। उसके बाद पानी इसमें का छान कर ग्राइंडिंग जार में सारे चावल को डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में। तो इस तरीके से हम इसका पानी छान कर सारे चावल को ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। इसी के साथ हम और भी चीज़ें ऐड करेंगे, जैसे छः से सात लहसुन के कली को छील कर डाल देंगे। एक इंच अदरक के टुकड़े इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट करके डाल देंगे। मैं आप लोगों को याद दिला दूँ कि प्लीज़ मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने में कोई भी पैसे नहीं लगते हैं। अब इसके साथ एक चम्मच दही डाल दें। इसी के साथ अगर आप चाहें तो इसमें मलाई भी डाल सकते हैं। दो बॉयल किए हुए आलू मेरे पास पड़े थे तो मैं इसी में डाल दे रही हूँ। अगर आपके पास बॉयल आलू नहीं है तो आप कच्चे आलू का भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हमें कोई पानी का इस्तेमाल अभी नहीं करना है, अभी इसको ऐसे ही पीस लेंगे हम। तो ये देखिए पीस कर रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, जिस कप से हमने चावल फुलाया था ना उसी कप से एक चौथाई कप इसमें पानी डाल देंगे। अब इसको पीस लेंगे। तो इस बैटर का गाढ़ापन देख लीजिए कितना रहेगा इसका कंसिस्टेंसी। तो अभी हम इसे क्या करेंगे, दूसरा बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे, दूसरा बाउल में। तो ये देखिए ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो ये कितना फ्लफ़ी दिख रहा है, दिख रहा है ना एकदम क्रीम के जैसा। तो इसी तरीके का इसका कंसिस्टेंसी रहना चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ है ना ज़्यादा पतला, क्योंकि हमें अभी इसमें और भी चीज़ें इस्तेमाल करनी है। इसी के साथ हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज दो चम्मच, गाजर बारीक कटे हुए दो चम्मच इसमें ऐड करेंगे। आपके पास जो जो सब्जी हो ना सब इसमें इस्तेमाल कर देना। शिमला मिर्च बारीक कटे हुए दो चम्मच इसमें डाल देंगे। इसी के साथ डालेंगे बारीक कटे हुए हरी मिर्च दो चम्मच। अब इन सबको अच्छे से करेंगे मिक्स। तो ये देखिए देखने में ही कितने अच्छे लग रहे हैं। आपके पास जो भी सब्जी है ना घर में पड़े हुए उस सारे सब्जी को काट कर इसमें डाल देना। इसी के साथ अभी हम इसमें और कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। आधी छोटी चम्मच नमक आप अपने स्वाद के अनुसार देख लेना। दो छोटी चम्मच इसमें डालेंगे सूजी।
जिसे रावा भी बोला जाता है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें एक चम्मच क्या करेंगे ना, नींबू डालेंगे। मेरे पास ये खड़े नींबू थे तो मैंने इसमें निचोड़ दिए हैं। अगर आप चाहें तो नींबू का जूस पहले से हो तो वो डाल देना। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो चाट मसाला डाल देना। इसी के साथ एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स डाल देंगे, क्योंकि ये अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो तीखा थोड़ा कम कर देना। भुने हुए जीरे का पाउडर डाल देंगे इसमें और इसमें ना ब्लैक पेपर पाउडर डाल देंगे एक चौथाई चम्मच। मेरे पास खड़े हुए ब्लैक पेपर थे तो मैंने इसको कूट कर इसमें डाला है। अब हम क्या करेंगे, इन सबको अच्छे से करेंगे मिक्स। उसके बाद इसको ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे, क्योंकि इसमें सूजी है तो सूजी फूलेंगे। तो ये देखिए, फूल जाने के बाद इसका कंसिस्टेंसी एकदम से चेंज हो जाता है। उसके बाद एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप एक पैकेट इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी जगह पर। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसी तरीके का इसका कंसिस्टेंसी रहना चाहिए बैटर का, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। पतला रह जाएगा तो तवे पर जाकर एकदम डोसे के जैसा हो जाएगा, लेकिन हमें अभी इसको डोसा नहीं बनाना है। हम इसी को थोड़ा मोटे मोटे इसका नाश्ता बनाएंगे अलग तरीके से। तो ये इसको अच्छे से करेंगे मिक्स, क्योंकि जब हम इसमें बेकिंग सोडा डाले हैं तो इसको अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है। ये एक बेकिंग सोडा डालने के बाद एकदम हल्का हो जाता है, फ्लफ़ी हो जाता है। तो मैं आप लोगों को याद दिला दूं कि मेरी रेसिपी कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने में कोई भी पैसे नहीं लगते हैं। साइड में जो लाल वाला बटन है उसे ज़रूर दबा दीजिएगा। अब क्या करेंगे, गैस पर चढ़ाएंगे। कोई भी आपके पास तवा हो, मीडियम टू लो फ्लेम पर क्या करेंगे, इसको इस तरीके से बैटर को हिलाएंगे। जैसे ही तवा गर्म हो जाए उसके बाद हम बैटर में से एक एक चम्मच लेंगे और गैस का फ्लेम कर देंगे लो। लो फ्लेम पर हम इसको थोड़ा थोड़ा बैटर डालकर इस तरीके से इसको फैला देंगे। अगर आप बड़ा बड़ा बनाना चाहें तो बड़ा बड़ा भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको छोटे छोटे बना रही हूँ ताकि दिखने में अच्छे दिखे। अगर आप चाहें तो इसको बड़े बड़े बना सकते हैं। तो ये देखिए, इसको एकदम इस तरीके से हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा बैटर लेकर चारों तरफ इस तरीके से फैला देंगे। इक्वल फैलाएंगे ताकि ये दिखने में अच्छे दिखे एकदम। अब इसको ढककर तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे ताकि ऊपर से भी स्टीम हो जाए और नीचे से भी। तो तीन मिनट के बाद हम ढक्कन उठाकर देखेंगे तो एकदम पूरी तरीके से ये देखिए कितना ड्राई ड्राई से दिख रहा है, सूखा सूखा सा। अब हम क्या करेंगे, ऊपर से हल्का ऑयल लगा देंगे। अगर आप घी खाना पसंद करते हैं तो घी भी लगा सकते हैं। तो ऊपर से ऑयल लगाकर इसको क्या करेंगे, पलट देंगे। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना। ऊपर से भी थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा देंगे इस तरीके से ब्रश की मदद से। इसमें ज़्यादा तेल का इस्तेमाल हमें नहीं करना है, बहुत कम। इसको भी ढककर हमें दो मिनट के लिए इंतज़ार करना है। दो मिनट के बाद ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से ये पक जाती है और कितना फ्लफी दिख रहा है, दिख रहा है ना, कितना ये देखने में सोचिए कि इतने अच्छे दिख रहे हैं तो खाने में कितने टेस्टी होंगे। हमने इसमें कोई भी मसाले का इस्तेमाल नहीं किए हैं तो पक्का रेडी हो गए हैं। सिर्फ दो दो मिनट का काम है। अगर आप बैटर बना के रख देंगे ना तो सिर्फ इसे बनाने में आपको तीन से चार मिनट लगेंगे। तो इसी तरीके से हम सारे बैटर को फैला देंगे तवे पर। उसके बाद तीन मिनट इंतज़ार करेंगे। तीन मिनट के बाद इसको ढक्कन हटाकर पलट देंगे। उसके बाद ऊपर से ऑयल लगा देंगे। फिर से इसे क्या करेंगे, ढक देंगे। ये ऑयल लगाकर हमको इसको ढक देना है। अब इसको ढक देंगे हम दो मिनट के लिए। दो मिनट के बाद ये हो जाते हैं, अच्छे से पक जाते हैं। अब चलिए अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए दिखने में कितने अच्छे दिख रहे हैं ना, तो सोचिए खाने में कितने अच्छे दिखेंगे। कितना सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और फ्लफी इतना ज़्यादा है ना, मुंह में जाते ही घुल जाएंगे, इतने ज़्यादा ये सॉफ्ट है और खाने में तो इतने टेस्टी हैं। तो इस तरीके से आप बनाइए चटनी के साथ या फिर आप इसे सॉस के साथ भी खा सकते हैं। मैंने तो इसे चटनी के साथ नहीं बनाए हैं, लेकिन आप इसे ज़रूर बनाना। चटनी अगर आपके घर में हो तो इसे सॉस के साथ, मैं तो सॉस के साथ खाऊंगी, आप चाहो तो इसे जिस चीज़ के साथ खाना चाहो खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। या फिर इसे आप चाय के साथ भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। हमें तो ये हमारे घर में तो ज़्यादातर ये ऐसे ही खाए जाते हैं, या तो सॉस के साथ या फिर इसे चाय के साथ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आप कोई चटनी खाना पसंद करते हैं तो मैं आपको ऊपर आई बटन पर लिंक दे दूँगी, चटनी आप बना लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इस तरीके से बना कर खाओगे ना तो आप एक बार बनाओगे तो आपके घर वाले बोलेंगे कि नहीं बार बार यही रेसिपी बनाओ। दिखने में इतने अच्छे दिखते हैं और सोचिए खाने में कितने अच्छे दिखेंगे और इतने सॉफ्ट है ना, कोई बता भी नहीं सकता है कि हमने इसे कच्चे चावल के इस्तेमाल करके बनाए हैं। तो इस तरीके से कच्चे चावल के इस्तेमाल करके इस तरीके से आप रेसिपी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। मैं दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट है, ये देखिए कोई बता सकता है कच्चे चावल का इस्तेमाल करके हमने इतने सॉफ्ट बनाए हैं। कच्चे चावल का तो कोई भी रेसिपी हो एकदम हार्ड होते हैं, लेकिन ये रेसिपी इतने सॉफ्ट है ना, ऊपर से इतने हेल्दी है, इसमें जितनी सारी सब्जियां पड़े हैं। पसंद आ जाए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।